नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 29 वर्ष की महिला के हथेली का अध्ययन करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। अब आपके मन में यह द्वंद्व उठ रहा होगा कि मैं इनका राइट हैंड क्यों देख रहा हूं, क्योंकि ये इंडिपेंडेंट है, नौकरी करती हैं, तो इनका राइट हैंड ही प्रीफर किया जाएगा। तो आइए सबसे पहले चीज हम पॉजिटिविटी पर बात करते हैं। अच्छी प्रोफेशन में है, अच्छा अर्न कर रही हैं, विदेशी धरती से धन लाभ के बारे में जानना है, वैवाहिक जीवन के बारे में जानना है, आगे की जिंदगी कैसे रहेगी इस विषय पर जानना है, और क्या कुछ अच्छी खराब अवस्था हथेली पर अवस्थित है, इस महत्वपूर्ण विषय पर इनको जानना है। तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपके सारे ही क्वेश्चंस को गहराई पूर्वक सुनूंगा और बताऊंगा। तो अगर मैं पॉजिटिव चीज की बात कर लूं तो इनके हाथ पर शानदार पॉजिटिविटी है। एक से अधिक, दो से अधिक, तीन से अधिक सूर्य रेखा है। मैं प्रायः अपने वीडियोस में कहता हूं, अगर आपके हाथ पर दो से अधिक सूर्य रेखा हो तो यह बड़ी अच्छी स्थिति होती है, इसमें कोई गड़बड़ी नहीं है। अगर कोई व्यक्ति आपको डरा रहा है कि आपके हाथ पर दो सूर्य रेखाएं गड़बड़ है, तीन सूर्य रेखाएं गड़बड़ है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। उनके बातों को बिल्कुल तवज्जो नहीं देना है, क्योंकि एक बड़ी अच्छी स्थिति होती है। आइए देखते हैं इस प्रकार की सूर्य रेखा, ये देखिए, एक ये हो गया, दूसरा, तीसरा और चौथा। तो तीन तीन चार चार सूर्य रेखा अच्छी मानी जाती है, बशर्ते सूर्य रेखा पर यह वाला चिन्ह ना हो। ये एक गड़बड़ चिन्ह है, ये एक प्रॉब्लमेटिक चिन्ह है। इसके रिगार्डिंग आपके जिंदगी पर तकलीफें आती हैं, इसकी वजह से आपके जीवन में परेशानी आती है। लेकिन अगर सीधी सूर्य रेखा आपके हाथ पर होगी तो कोई दिक्कत और कोई समस्या वाली बात नहीं है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। इवन अगर इसके बाद और मैं देखूं और क्या स्थिति है, तो यहां पर एक त्रिभुज जैसी आकृति है, ये भी देख लो सूर्य रेखा के ब्रांचेस है। तो एक से अधिक सूर्य रेखा आपको एक्सट्रीम धन लाभ कराती है, इस बात में कोई टेंशन नहीं है, इस बात में कोई परेशानी नहीं है। उसके बाद अगर देखा जाए तो और क्या पॉजिटिविटी है, तो भाग्य रेखा ये देख लो, बहुत ज़बरदस्त भाग्य रेखा, ये वाली भी भाग्य रेखा शानदार है, आगे भी भाग्य रेखा चल रही है। यहाँ पर से एक बढ़िया सा आपका स्क्वायर साइन, आगे भी भाग्य रेखा बड़ी ज़बरदस्त है। तो भाग्य रेखा को लेकर भी कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, पॉजिटिविटी है। एक बुद्ध रेखा बड़ी अच्छी हाथ पर बन रही है, ये कुछ यात्रा के लाइन्स है और आपको विदेशी धरती से धन लाभ जानना था, तो इस प्रकार की रेखा, इस प्रकार की आकृति अगर किसी व्यक्ति के हथेली पर बनेगी तो ऐसे व्यक्ति को विदेशी धरती से धन लाभ होना तय है। ये वाली भी एक भाग्य रेखा के ब्रांचेस है, यहाँ से भी भाग्य रेखा दिख रही है, ये वाली भी देख लो, मतलब भाग्य रेखा अद्वितीय है। ये भी बुद्ध रेखा बहुत जबरदस्त है। अगर मैं और आगे दिखाऊं आपको तो यहाँ भी एक जबरदस्त सूर्य रेखा। इसके बाद देखा जाए तो कुछ प्रोग्रेस लाइन, ये सब प्रगति की रेखा है, इस सब पे कंफ्यूज नहीं होना, ये सब प्रोग्रेस लाइन है, बहुत जबरदस्त प्रगति की रेखा।
ये देख लो आपका ज़बरदस्त मंगल रेखा बहुत शानदार, लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत, ये ये सॉरी ये लाइन ऑफ एजुकेशन बढ़िया है, रिंग ऑफ सोलेमन भी बहुत ज़बरदस्त हाथ पर बना हुआ है। तो इनर इंट्यूशंस बड़े अच्छे होते हैं इन लोगों के, सिक्स सेंस बड़ा अच्छा होता है, कमाल का होता है। अगर मैं और पॉजिटिविटी की बात कर लूँ तो सारे प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में राज्यों कार्य करते लिए कंफर्टेबल लाइफ रहती है। कंफर्टेबिलिटी में किसी भी प्रकार से कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी प्रकार से कोई कमी नहीं है। तो ये तो हो गई पॉजिटिव बात। अब बात करते हैं नेगेटिव चीज़ की तरफ, क्योंकि नेगेटिविटी भी हाथ पर है, उसको भी देखना जानना बहुत जरूरी है। और वैवाहिक जीवन को लेकर इनके क्वेश्चंस थे तो उस विषय पर भी हम विचार करेंगे। तो ये सबसे पहले देखो तो ये विवाह रेखा बड़ी लेट जा रही है, तो अगर मैं इस हिसाब से चलूँ तो होनी तो आपकी एक ही शादी है, लेकिन बड़ी लेट होनी है। अगर मैं इस हिसाब को देख लूँ तो चौंतीस पैंतीस साठ या छत्तीस साठ भी जा सकता है वो। तो हालांकि इतना लेट क्यों करना, उनतीस साल की ही आयु है, लाइफ में आप सेट हैं, तो शादी जल्दी हो जाएगी तो बेहतर रहेगा। तो इसके लिए मैं आपको रेमेडी दे दूंगा। तो ये मुख्य कारण है शादी लेट होने का, बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है। एक तनाव वाली रेखा जरूर नजर आ रही है और इसका मैं प्रारंभिक आयु का बात कर लूँ, ये एक मानसिक तनाव वाला चिन्ह है, ये एक यवा आकृति है, ये एक यवा आकृति है। और अगर मैं इस यवा आकृति के एज को बता लूँ तो ये तीस वर्ष से स्टार्ट है और ये लगभग पैंतीस साल तक रहेगा। तो यहाँ पर से एक टेंशन वाली बात तो है, आपको इसके लिए उपाय करना है, बहुत ज़रूरी है। ये हो सकता है वैवाहिक जीवन सफल ना होने की वजह से या शादी ना होने की वजह से तनाव आपके कुछ एक आध साल के बाद आपके जीवन पे आ जाए। मेरी बात को याद रखिएगा। और अगर अभी से आप उपाय कर लेंगे तो बहुत हद तक आपको रिलीफ और रिलैक्स्ड आप फील करेंगी। तो इसके लिए आपकी कुंडली को देख के मैं बता दूंगा क्या महादशा क्या अंतर्दशा है, उस हिसाब से आपको रेमेडी करना है। तो चलो जी, ये तो नेगेटिविटी हो गई। उसके बाद कोई खास मुझे दिखी नहीं, हल्की फुल्की राहु रेखा है तो ये सामान्य है, ये बिल्कुल ज़्यादा ताकतवर नहीं है, ये बिल्कुल ज़्यादा परेशान करने वाली नहीं है। तो ये तो हो गई पॉजिटिविटी, नेगेटिविटी और क्वेश्चंस आगे के लाइफ को लेके। तो मैं कह रहा हूं कि विदेशी धरती से धन लाभ के योग बने हुए हैं, हो सकता है तीस वर्ष की आयु के बाद से ही हो जाए, कंटिन्यू रहे, वैसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी इनके जीवन रेखा और स्थिति को क्लियर कर देते हैं हम। तो हाईली इंडिपेंडेंट है आप, तो ऐसे व्यक्ति सुनते नहीं किसी का। प्रोग्रेस रेखा है, पढ़ाई में अच्छी रही होंगी, कुछ कुछ राहु रेखाएं सामान्य है। और ये एक प्रगति की रेखा, ये प्रोग्रेस लाइन है, ये यहाँ पर अगर मैं इस एज को बात कर लूँ तो ये लगभग आपका तेईस चौबीस, इसमें जॉब में आ जाइए आप। छब्बीस में तरक्की थी, अट्ठाईस में तरक्की थी, तीस में तरक्की थी, तरक्की में ऐसी बन रही है। एक बत्तीस में, एक तैंतीस में दिक्कत है, फिर एक पैंतीस में दिक्कत है, फिर एक लगभग छत्तीस में तरक्की, अड़तीस में तरक्की, फिर एक तरक्की आपके चालीस में, एक बड़ी सी तरक्की आपके ये बयालीस में, फिर एक आपके पैंतालीस में। पैंतालीस के बाद भी कुछ बड़ी बड़ी यात्रा के योग बने हैं आपके अड़तालीस साल तक। एक पचास में तरक्की, पचास के बाद भी लाइफ लाइन बहुत ज़बरदस्त है। एक बड़ी तरक्की का योग है साठ वर्ष में, एक पैंसठ में है, फिर एक सत्तर के आसपास है, उसके बाद भी ये कुछ यात्रा के योग बने हुए हैं। मतलब जीवन भर यात्राएं रहेंगी, यात्राएं में जिंद, यात्रा में जिंदगी रहेगी आपकी।
तो ये तो होगी पॉजिटिविटी नेगेटिविटी इनके क्वेश्चंस। बाकी जो वैवाहिक जीवन को लेकर रेमेडी है वो मैं दे दूंगा। अभी इनके तरीके आप जनरल अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। तो यहाँ पर से देख लो, ये आ गया इनका स्क्वायर स्पा। प्लैनेट्स काफ़ी अच्छे कंडीशंस में, राज्य कारक हथेली है। तो ऐसे व्यक्ति बड़े कंफर्टेबल लाइफ को बिताते हैं, गुलाबी धन को अट्रैक्ट करते हैं। ऐसे व्यक्ति को जब भी धन की आवश्यकता हो जिंदगी पर आ जाता है, एक जबरदस्त थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति है। दो लाइन अपने लाइफ में जो भी अपने दम पर डिजायर्स के ऊपर अच्छे लाइन से व्यक्ति बहुत महत्वाकांक्षी, बढ़िया थंब है, व्यक्तित्व शानदार होता है। समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी समझदार है, फिंगर पर खड़ी रेखा, दिल अच्छा है। हाँ, इंट्रोवर्ट है, सबसे घुलना मिलना पसंद नहीं है। ये इंट्रोवर्ट वाली रे, रेखा भी आपके हाथ पर है, अपने काम से काम रखना। बुद्ध फिंगर बड़ा है, कम्युनिकेशन स्किल वाइज बहुत प्रबल, वाक पटुता बड़ी अच्छी होती है, ना की तो बात ही नहीं है। सूर्य फिंगर लंबी है तो ये इंडिकेट कर रही है कि ऐसे व्यक्ति बड़े हिम्मती होते हैं। ये मेहनती नेचर को बता रही है। सैटर्न फिंगर ईगो हार्ट की प्रॉब्लम है, बातें बहुत जल्दी बुरी लग जाती है, तो बातों को बिल्कुल बुरा नहीं मानना है। ये टेंड कर रही अच्छी धार्मिक आस्था है, नो डाउट। बाकी फिंगर लंबे खड़े, अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छी समझदारी होती ही होती है। अगर मैं आगे देख लूँ तो ये आपका रिंग ऑफ सोलेमन बहुत ज़बरदस्त, इनर इंस्टीट्यूशंस अच्छे हैं। ये परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहती हैं। बृहस्पति प्रबल है तो ज़िंदगी बेहतर ही रहती है, वैल्यू मान सम्मान तो मिलता ही है। एक युवा आकृति का एज पैंतीस साल तक, उसके बाद माइंड रेखा बड़ी बेहतर है। कुछ ट्राइंगल्स है जो नेगेटिविटी दूर कर रही है। हृदय रेखा भी काफ़ी शानदार है, ये इमोशनल लाइन्स हैं, इमोशंस का परिचय करा रही है। विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाली है। बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग की बहुत तंदुरुस्त है। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती, तो ज़बरदस्त भाग्य रेखा ज़िंदगी के लास्ट तक, तो भाग्य का साथ पूरा विकास ना की तो बात ही नहीं है। ये तो ज़बरदस्त है। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, समझदार है, ज़बरदस्त सूर्य रेखा, एक से अधिक सूर्य रेखा, एक से अधिक सूर्य रेखा बहुत गुणी नेचर बताती है। ऐसे व्यक्ति को कम मेहनत में बहुत कुछ मिलता है। कुछ त्रिभुज भी है और एक से अधिक सूर्य रेखा है तो कम मेहनत में ज़्यादा सफलता और बहुत टैलेंटेड होते हैं ऐसे व्यक्ति। छत्तीस के बाद अच्छी भाग्य रेखा है, कुछ आपके प्रॉपर्टी का योग बन रहे हैं। अड़तीस के बाद, ये छत्तीस के बाद भी नजर आ रहे हैं मुझे। बुद्ध पे खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज होता है, सन के अच्छी बुद्धि वेग से कार्य करते हैं। दोनों मंगल बढ़िया, ये एक माइंड रेखा का ब्रांच है, तो दिमाग बहुत तेज है, लेकिन हाँ थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंस के शिकार हो जाया करती है, तो वो नहीं होना है। बाकी दोनों मंगल बढ़िया है तो हाईली एनर्जेटिक एनर्जी बहुत ज़बरदस्त होता है, तेज बड़ा इनका कमाल का रहता है। जल्दी स्वास्थ्य की समस्या तो नहीं होती, फिर भी ध्यान देना चाहिए। सूर्य रेखा आगे भी बढ़ रही है इनकी, तो टैलेंटेड तो है, ये भी एक सूर्य रेखा के ही ब्रांचेस हैं। यात्रा के योग बड़े अच्छे बने हुए हैं, तो बहुत जल्दी आपकी इच्छाओं की पूर्ति होगी और आपको विदेशी धरती से धन लाभ होगा, ना की तो बात ही नहीं है। एक केतु पर्वत पर फिश है, आकस्मिक धन लाभ को बताता है, ये सब भी यात्रा की रेखा है। आगे भी भाग्य रेखा चल रही है, यहाँ पर से दो तीन ब्रांचेस के साथ है, तो भाग्य की धनी है। ये सब भी आप देख लो, एक बुद्ध रेखा बड़ी अच्छी बनी हुई है, मनी ट्रायंगल जैसा आकृति है, तो जिंदगी में पैसा आता ही है। और लगभग 26 वर्ष के बाद एक बड़ा परिवर्तन था, बड़ी अच्छी भाग्य रेखा दो ब्रांचेस के साथ बनी है। अगर मैं ठीक से दिखाऊं तो ये देख लो, एक ब्रांचेस इधर गए, एक ब्रांचेस इधर गए। छत्तीस के बाद भी अच्छी है, दोनों भाग्य रेखा का कार्य कर रही है। प्रॉपर्टी के योग तो छत्तीस के बाद सही बने हैं। ये भी एक त्रिभुज है, यहाँ से भी दो दो चतुर्भुज है, क्या बात है। जीवन रेखा बड़ी अच्छी है, आयु दीर्घायु है। ये वाली भी भाग्य रेखा के ब्रांचेस थे, ये वाली भी देख लो, भाग्य रेखा बड़ी अद्वितीय है। यात्राएं होंगी, विदेशी धरती से धन लाभ होगा। ये भी बुद्ध रेखा बड़ी शानदार है, यहाँ से भी बड़ी शानदार बुद्ध रेखा दिख रही है, मनी ट्रायंगल के साथ है, पैसा आना तय है। और मंगल रेखा बड़ी अच्छी है, ये थोड़े स्ट्रेस के लाइन थे, इंसान थोड़ा सोचते हैं लेकिन सामान्य है, बहुत सामान्य चीज़ है। ट्रायंगल्स है जो प्रॉपर्टी का योग तो बत्तीस के बाद योग बन जाता है। लग्जरी सुख के प्रॉपर लाइन्स है। वैवाहिक जीवन में थोड़ा स्ट्रेस हो सकता है, विवाह लेट से हो सकता है। ऐसे मनी मैनेजमेंट प्रबल है, जिंदगी पर पैसा आता ही है। शुक्र मंगल प्रबल है, लाइफ में वैसे भी कोई दिक्कत नहीं है। मंगल रेखा बड़ी शानदार है, जीवन कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतती है, ना की तो बात ही नहीं है। लाइफ में हर एक इच्छाएं पूरी होती है, ना की तो बात ही नहीं है। तो इस केस में भी जबरदस्त हथेली दिख रही है मुझे, ना की तो बात ही नहीं है। तो आगे का जीवन आपका बेहतर है, बाकी जो भी रेमेडी है मैं दे दूंगा। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद है, लाइक कर दे, कमेंट कर सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।